Hello friends, good morning, good evening, good afternoon. इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि जो भी टाइम पे आप ये वीडियो वॉच कर रहे होंगे, ठीक है, उसके अकॉर्डिंगली, ठीक है, तो एक्सेप्ट माई नमस्कार। दोस्तों, फाइनली अप्रैल JEE Mains आ ही गया। काउंटडाउन तो कहना बड़ा मुश्किल है क्योंकि किसी बच्चों का एग्ज़ाम आठ तारीख को है, कुछ का नौ को है, कुछ का दस को है, ग्यारह को है, बारह को है। चार पाँच दिन के प्रोसेस में एग्ज़ाम हो रहा है। तो बेसिकली फाइनली हमारा जो मिशन है उसकी मंजिल बस नज़दीक आ ही चुकी है, जो दो साल पहले या तीन साल पहले शुरू हुआ था, ठीक है। तो और ये तो यही दिन था जिसका हमें इंतज़ार था कि वो एग्ज़ाम के लिए हम जो आते हैं। और अगर ये लास्ट ईयर वाले बच्चे होते, जो ट्वेल्थ पास वाले बच्चे इस मेरे मैसेज को सुन रहे हैं, उनको याद होगा लास्ट ईयर ये वाला सेशन जो अप्रैल में जब एग्ज़ाम होने जा रहा था आपका, वो पहला एक्सपीरियंस था। तो उन लोगों के लिए ट्वेल्थ पास के लिए तो ये थर्ड एक्सपीरियंस होने वाला है। फर्स्ट जो लास्ट ईयर हुआ, दूसरा जो भी जनवरी मेंस में हुआ, और अब ये फाइनली होने जा रहा है। और हमारे ट्वेल्थ के बच्चे, तो उनके लिए कोई नया एक्सपीरियंस नहीं है जो अप्रैल में भी एग्ज़ाम हो रहा है आपका फ्रॉम एट्थ टू ट्वेल्थ। आप तो जनवरी में एग्ज़ाम दे ही चुके हो यार। जनवरी में गए थे तो बड़ी एक घबराहट थी, एक एंग्जाइटी थी, ना जाने क्या होगा, कैसे करेंगे, क्या होगा, क्या होगा, एग्ज़ाम से पहले बुला रहे हैं साढ़े सात बजे, फ्रिस्किंग होगी, कैसे होगा। तो वो एक नेचुरल था कि भाई एक एंग्जाइटी हो सकती थी, घबराहट हो सकती थी, एक अनसर्टेनिटी को हम फेस करने जा रहे थे कि फर्स्ट टाइम एक बाहर निकल के एग्ज़ाम दे रहे हैं, ठीक है। तो yes, I can accept that, I can agree कि लिटिल एंग्शियस थे आप, ठीक है। लेकिन आपने देखा हो गया एग्ज़ाम वो भी, ठीक है। उसके बाद तो आपने दूसरा एक और जो हमारा फेमस एग्ज़ाम होता है cbse बोर्ड का एग्ज़ाम, उसको भी दे लिया, क्योंकि वो भी घर से बाहर का एग्ज़ाम था, उसको भी आपने अच्छे से कॉन्कर कर लिया, प्रैक्टिकल भी सेशन आपने अच्छे से दिए। तो अब आप यूज टू हो गए हो कि अपने घर से बाहर जाके एग्ज़ाम देने में, ठीक है जी। यानी घर से बाहर का मतलब है कि भाई जो अभी तक हमारे मॉक टेस्ट होते थे वो क्या होते थे, आपके एक इन हाउस टाइप के एग्जाम्स थे, ठीक है। तो ऐसे लगता था यार तो घर की खेती सी है, ठीक है। तो अब ऐसे मत कहो, आप जनवरी एग्जाम दे चुके हो, ट्वेल्थ पास वाले लास्ट ईयर का भी अप्रैल दे चुके हैं, और आप बोर्ड का एग्जाम भी दे चुके हो, ट्वेल्थ पास वाले लास्ट ईयर बोर्ड का एग्जाम दे चुके हैं। तो इस बार थोड़ी सी नेचुरल फीलिंग बनाओ इसको प्लीज़। तो एंग्जाइटी पे ही पहले बात करते हैं। Anxiety is a very natural phenomena. जैसे मैं अभी ये एक घंटे से सोच रहा हूँ कि कुछ आपके लिए वीडियो मैसेज बनाना है, सब मुझे कह रहे हैं कि भैया वीडियो मैसेज बनाओ, तो मैं भी एक एंग्शियस था, ऑलमोस्ट एक घंटा लग गया मुझे भी इसको मतलब अपने को रिलैक्स करने में, ठीक है, क्योंकि अब इंस्टीट्यूट में हूँ, कोई किस काम के लिए आता है, कोई बच्चा मिल जाता है दो हज़ार ग्यारह का, वो दो हज़ार एक, इसका बीस का मिल जाता है, इक्कीस का मिल जाता है, इधर अपना एडमिनिस्ट्रेशन के लोग मिल जाते हैं, तो वो तो है ही बाहर की चीज़ें। फिर एंग्जाइटी है यार कि बच्चे एग्जाम दे रहे हैं, मुझे क्या बोलना है, तो इट्स वेरी नेचुरल फिनोमिना।
तो एंग्जाइटी को एक तो ये नेचुरल है, दूसरा आपका शायद एंग्जाइटी नेचुरल है, लेकिन आप जो है शायद अपनी एंग्जाइटी से ना इतना ज़्यादा इफेक्ट होके आपके जो घर का माहौल है इस टाइम, क्योंकि आप घर में हो, आप अपनी इंस्टीट्यूट वगैरह में ज़्यादा नहीं जा रहे हो, एक आध दिन और जा रहे होंगे ज़्यादा ज़्यादा, तो वो घर में जो पेरेंट्स हैं उनकी एंग्जाइटी से आप अफेक्ट हो रहे हो, दैट इज नॉट गुड। क्योंकि उनके लेवल पे, पेरेंट्स के लेवल पे उनकी एंग्जाइटी बड़ी नेचुरल है, क्योंकि यार उनके बच्चे हो आप जो है बचपन से उन्होंने आपको बड़ा किया है, और मे बी जनवरी एग्जाम के अंदर आप उनके लेवल पे इतना अच्छा नहीं कर पाए हैं, या आप भी अपने लेवल पे इतना अच्छा नहीं कर पाए हैं, तो एक वो थोड़ा सा ज़्यादा स्पाइस ऐड कर सकता है एंग्जाइटी को। लेकिन पेरेंट्स की एंग्जाइटी भी नेचुरल है, उनके अपने लेवल पे नेचुरल है, आपके अपने लेवल पे नेचुरल है, लेट इट बी नेचुरल, ठीक है। Don't fight it with it, don't try to reason out it. आप इसको कारण में यार क्यों एंग्जाइटी हो रही है यार, मुझे जनवरी में एंग्जाइटी भी हुई थी, अब भी एंग्जाइटी हो रही है यार, ऐसा ना पेपर खराब हो जाए। अरे क्यों सोच रहे हो यार, ये नेचुरल है, इतना नेचुरल है कि प्यास लगी है, पानी सामने आया पी लिया आपने, ये थोड़ा इसकी पानी की टेस्टिंग करा रहे हो, देख रहे हो इसका कि पीपीएम निकाल रहे हो जी, क्वेश्चन आया था पीपीएम वगैरह आते हैं जो है, ऐसे थोड़ी ना होता है। तो इतना ये नेचुरल है, होना ही था, ये तो नेचुरल है। अगर मैं कह रहा हूँ, कई बार मैं इतने साल से मतलब बच्चों से बात करता हूँ, मैं कब एंग्शियस होता हूँ, जब बच्चा कहता है मुझे एंग्जाइटी भी नहीं हो रही, मुझे लगता है इसे क्या हो गया यार, ये बिल्कुल डेड मैन वॉकिंग हो गया, एंग्जाइटी भी नहीं हो रही। तो मैं एंग्जाइटी का इशू पहले इसलिए ले रहा हूँ, इट्स वेरी नेचुरल, बस इसको रीजन करने की कोशिश मत करो, इसके बारे में सोचो मत। आ रही एंग्जाइटी एक्सेप्ट कर लो, यहाँ से आएगी जाएगी, घुसेगी अंदर, यहाँ से निकल जाएगी, let it be in a process of dynamic जो है। तो पहली चीज हुई एंग्जाइटी से फाइट मत करो, ठीक है जी। दूसरों की ज़्यादा एंग्जाइटी को अपने साथ एब्जॉर्ब मत करो, बी ए ब्लैक बॉडी, ठीक है जी, डोंट एब्जॉर्ब एनीथिंग जो है, और इससे फाइट मत करो, ठीक है जी, क्लियर। अब एक दूसरे टाइप की एंग्जाइटी एक बार को लॉजिकल है कि जिन लोगों का थोड़ा जनवरी में इसका एग्जाम इतना बेहतर नहीं हुआ जितनी उनकी एबिलिटी है, जितना वो सोच के आए थे, वो हो सकता है। तो कोई बात नहीं, जब एंग्जाइटी थी वो तो मतलब है, हो सकती है क्या होगा, लेकिन आप मुड़ के देखो, जनवरी से लेके आओ, जनवरी, फरवरी, मार्च और अप्रैल आ गया अब तो जो है, तो आप उसको जो जिन कारणों की वजह से आपका पेपर खराब हो गया था, मे बी वो ऑन द स्पॉट वाले कारण थे कि भाई वही एंग्जाइटी वाली जो चीज़ थी उसको आप नहीं हैंडल कर पाए और उसने अपना रंग दिखा दिया, या फिर आपकी तैयारी में कुछ कमी थी, हो सकती है भाई तैयारी सडनली एकदम से जनवरी में एग्जाम हो गया, आपका रिवीजन अच्छे से नहीं हो पाया, मतलब ट्वेल्थ पास के बच्चे जो पहले हम सोचते थे कि अप्रैल में एग्जाम होगा, उनके लिए न्यूज़ आई तो उन्होंने उनका जनवरी में एग्जाम हो गया, उनका प्रिपरेशन लेवल कम हो गया आपका, समझने की कोशिश कर रहे हैं मतलब जो है, तो बहुत सारे कोई रीज़न हो सकते हैं मतलब जो है, लेकिन उस सबको आपने प्लग इन कर लिया। क्यों? क्योंकि आपने आठ पेपर, आपने अपना एक पेपर दिया जनवरी का, जो भी डेट, डेट को दिया होगा, लेकिन हमने आपसे रिक्वेस्ट भी करी कंटिन्यूसली, आपके मतलब जो अकाउंट में पेपर डाले गए, हमने अपना vidyamandir यूट्यूब चैनल पे सारे आठ के पेपर के पेपर को मैथ्स के मुन्ना भैया ने, फिजिक्स के हमारे अभिषेक सौरभ सर और अपना शोभित भैया ने और केमिस्ट्री के सर ने टॉपिक वाइज उसको डिवाइड करके सारे डिस्कस किए, ठीक है जी। तो वो सब चीज़ें जो है ना आपकी अब चार्ज लो। आठ पेपर को देख लिया आपने, you must be charge now, क्योंकि इतनी वेराइटी आठ को मतलब नब्बे से करो, ठीक है जी, मतलब नब्बे क्वेश्चन आए, नौ अट्ठे बहत्तर, सात सौ बीस क्वेश्चन की आपने अच्छे से देख ली। फिर आपने अभी तीन चार मॉक टेस्ट दिए पिछले दिनों, पुराने मॉक टेस्ट रिवाइज किए होंगे, तो वो आपने जो कमियां थी जिनकी वजह से आप जनवरी में अच्छा नहीं कर पाए थे, वो आपने सब अपनी लूप होल्स को प्लग इन कर लिया। तो have a confidence about this जो है, तो ये वाला एंग्जाइटी का कारण भी कर दो। अब आगे चलें तो क्वेश्चन ये आता है, आपके पेरेंट्स भी हमसे पूछते हैं, संदीप भैया से पूछते हैं, मेल लिखते हैं मुझे, व्हाट्सएप करते हैं कि भैया आखिर में क्या करना चाहिए, आखिर में टाइम ही कितना है जो क्या करोगे, ठीक है जी। अब ये जो वीडियो है आपकी मोस्ट प्रोबेबली छः तारीख को आप इस वीडियो को वॉच कर रहे हो, छः तारीख, सात तारीख, आठ को एग्जाम हो रहा है, जिनका नौ को है तीन दिन, जिनका दस को है चार दिन, खत्म, एग्जाम तो है ही नहीं। तो बेसिकली क्या है कि आपको अपना मेंटल मेकअप को बहुत अच्छा सा करना है, राइट फ्रॉम द मॉर्निंग, ठीक है। थोड़ा सुबह उठने शुरू हो जाएं, बायोलॉजिकल क्लॉक को सेट करें, बॉडी को सेट करें, छः साढ़े छः उठ जाएं, थोड़ी सी बेसिक एक्सरसाइज करें। कभी आपने यूट्यूब पे मुन्ना भैया की वीडियो पढ़ी है, उन्होंने बताया किस तरह से बेसिक एक्सरसाइज करनी होती है। बेसिक ऑन द स्पॉट रनिंग कर लें, कुछ मतलब लेफ्ट और राइट की अपनी बॉडी को खोल लें, कुछ इस तरह से मतलब जंप करके कुछ चीज़ें कर लें, ठीक है जी। और थोड़ा सा प्राणायाम वगैरह कर लें या डीप ब्रीदिंग कर लें, ठीक है जी। और थोड़ा सा फूड पे ख्याल रखें। तो अभी इस वीडियो सुनने के बाद right from the end of this video आप अपने को महसूस करें कि I am very positive person. एक कॉन्शियसली, मैंने पिछली बार भी आप पुरानी वीडियो मैसेज देख सकते हो जिसमें मैंने और मुन्ना भैया ने साथ में मैसेज दिया था। उस टाइम मैंने कहा था कि माइंड की नेचर ही होती है, जैसे एक कुत्ता होता है, अगर वो स्पीशीज कुत्ते की शेप का अगर वो भौंके ना तो हम कहें कुत्ता नहीं है, या वो नकली है, वो सॉफ्ट टॉय है। तो ये नेचर होती है कुत्ते की भौंकने की, ठीक है जी। तो इसी तरह से क्या होती है ह्यूमन माइंड के मन की, माइंड की नेचर ही होती है, कुछ नहीं बक, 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 करता रहेगा जब आपको कभी कुछ कहेगा कुछ कहेगा, पॉजिटिव बात करेगा नेगेटिव बात करेगा। तो आप कॉन्शियसली अपने आप को सजेशन दे दो कि यार I am very positive, who am I, क्योंकि मैं देखता हूँ कि मैं दो तीन साल से मेहनत कर रहा हूँ स्ट्रांगली, मैं जनवरी के एग्जाम को भी मतलब बिल्कुल एक हर्डल को क्रॉस कर गया हूँ, बोर्ड के एग्जाम के हर्डल को क्रॉस कर गया हूँ, जो भी मेरी कमियाँ थी उसको मैंने अच्छे से रिवाइज कर लिया है, इतनी वैरायटी के क्वेश्चन मैं कर चुका हूँ, यार अच्छा ही होना है पेपर जो है। तो एक कॉन्शियस सजेशन दो। अगर आप कॉन्शियस एफर्मेशन जिसे भी कहते हैं, मतलब वेस्टर्न साइकोलॉजिस्ट कहते हैं, एक, एक पॉजिटिव एफर्मेशन आपको देनी है। Yes I am good, I am feeling good, मैं एग्जाम में अपने आप को बैठा हूँ, ये फील कर रहा हूँ कि मेरे पेपर सारे अच्छा हो रहे हैं, इस तरह, क्योंकि विचार तो आएंगे आएंगे मतलब जो है, ठीक है जी। तो right from the morning till the night keep yourself motivated.
Keep yourself cheerful, keep yourself joyous. ठीक है जी, कैसे? पेरेंट्स से ज़्यादा आर्गूमेंट नहीं करना है, वो कुछ बोल रहे हैं प्रिटेंड करो कि उनकी सुन रहे हैं। मैं चाहता हूँ ये वाली वीडियो पेरेंट्स को भी दिखा दो, मैं उनको नमस्कार करता हूँ। ठीक है जी, मेरे रेस्पेक्टेड मतलब फ्रेंड्स जो हैं, ठीक है जी, और हमारे प्यारे प्यारे बच्चों के माता पिता हो, आपसे बहुत मैं हम्बल दिल से रिक्वेस्ट करता हूँ कि घर के अंदर एक अच्छा सा एक माहौल बना के रखें। गर्मी का मौसम आ गया है, कभी आइसक्रीम खाएं, कभी थोड़े से मतलब जो है आपका इकट्ठे बैठें, कोई एनिमेटेड मूवीज़ वगैरह देखें, हंसी मजाक की बातें हों मतलब जो है, और घर में बहुत सीरियसनेस नहीं होना चाहिए कि यार देख बेटा, मैं बता ही रहा हूँ, आप पेरेंट्स को दिखा दो ये वीडियो कि मैं पेरेंट्स से कह रहा हूँ कि फिर ये उस बच्चे को ये मत कहो कि यार तू दो साल से तैयारी कर रहा है, तू तीन साल से तैयारी कर रहा है, तू नाइन से लगा है और तेरे को कुछ अच्छा करके आना है। नेचुरली अच्छा करना है हमने जो है हमारे बच्चों ने, तो हम ये अपने एज ए पेरेंट क्यों स्पेशली उनको कहें कि भाई देख, उसको बार बार क्यों रिमाइंड करें कि तू अच्छा करना है, नेचुरली अच्छा होगा। ये तो उसको दिलाना ताना देना होता है जो बच्चा पढ़ता नहीं है, देख वो दिन आ गया, तूने पढ़ाई तो करी नहीं, तेरा पेपर तो अच्छा नहीं होगा, वो ताना देना ऐसे कहते हैं। लेकिन हमारे जो बच्चे सिंसियरली पढ़ाई कर रहे हैं, उनके पेरेंट्स भी इमोशंस के अंदर भर के कुछ ऐसी बात कर देते हैं, यार हमारे बच्चों को सर बुरी लग जाती है। तो प्लीज़ मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है, ठीक है, और ये वाला क्लिप जरूर दिखा देना बेटा पापा मम्मी को कि आप रिक्वेस्ट है कि घर में चर्चा ही ना करें एग्जाम की, जो है खाने पीने का ख्याल रखें, टेस्टी फूड घर में बनाएं जो है, और ज़्यादा फ़ोन वोन में बात मत करें, रिश्तेदारों को इस टाइम आने मत दें, और अच्छा सा माहौल रखें। सुबह उठें कोई म्यूजिक से चला दें, इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक चला दें, कोई भजन चला दें, कुछ यूट्यूब से चला दें, एक अच्छी सी एक मतलब वाइब्रेशन सी घर में जनरेट करें मतलब जो है। ये मैं पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप क्या कर सकते हो। पेरेंट्स पूछते हैं हम क्या कर सकते हैं, वो एक अच्छा दो चार पाँच दिन माहौल अच्छा बना सकते हैं, एक ऑब्जर्व कर सकते हैं अपने बच्चों को भी क्या है बच्चा एंग्जाइटी से तो नहीं हो रहा, घबराहट तो नहीं रहा, ये सब चीज़ें। आप इस मूवमेंट पे बच्चों में आपसे भी कह रहा हूँ, इस मूवमेंट पे सक्सेस और फेलियर, अब देखें बहुत चीज़, आपने एम्बिशन रखी दो साल पहले, तीन साल पहले कि मुझे iit में जाना है, बेस्ट से बेस्ट कॉलेज में जाना है, JEE मेंस देना है, तो हो गई थी एम्बिशन। अभी थोड़ी ना एम्बिशन की माला ले लोगे, ओम नमः शिवाय ओम नमः शिवाय, पागल हो जाओगे आप जो है, ठीक है। तो एम्बिशन रखी, बिल्कुल ठीक है। अब इस गेम में वह लौट के देख रहे हैं, कभी नंबर आते हैं, कभी नंबर नहीं आते हैं, टेस्टिंग वगैरह होती है, कभी सक्सेस होती है, कभी फेलियर होती है। अब don't forget, be proud of yourself कि spite of all these failure and success, of these mock test, of these HRTs, of these JEE main test जो है, ठीक है जी, you stood there, you stood the test of time जिसे कहते हैं हम जो है, मतलब ठीक है जी। तो आप देखो कि आप हो कौन, आप इतने कॉन्फिडेंट बच्चे हो, तो छोटी मोटी चीजों से अफेक्ट मत हो कि पापा ने कुछ कह दिया, अम्मी ने कुछ कह दिया, भाई ने कुछ कह दिया, या अपने माइंड ने अपने बारे में कुछ कह दिया जो है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ, आप देखो कि अभी तीन चार दिन बड़े क्रूशल हैं। इन तीन चार दिन में हम कुछ नया तो कर नहीं सकते, जैसे मैं हमेशा कहता हूँ, और कोई कंस्ट्रक्टिव तो कुछ कर नहीं सकते। कंस्ट्रक्टिव ये है कि be positive, be cheerful, be joyous, लेकिन डिस्ट्रक्टिव हो सकता है। मन की एक नेचर होती है कि वो हमेशा आपको चैलेंज देगा।
Don't be, मतलब don't follow your mind, beware of your mind. जैसे वो जिन कोठियों में कुत्ता रखते हैं वो लिखते हैं ना beware of dog there in this, in this front gate पे लिखते हैं बिवेयर ऑफ डॉग। इसी तरह से मैं कहता हूँ अपने माइंड में डाल लो beware of your own mind, don't listen to others mind, first beware of own mind and don't follow others mind. ठीक है, फॉलो योर आपकी क्या positive mind, be confident throughout the day. जैसे मैंने कहा आप थोड़ा फिजिकल एक्सरसाइज करोगे तो रात की सारी तनाव वगैरह हट जाएगा। ठीक है जी, हर दो तीन घंटे के अंदर जब भी आपको लगे फोकस करो अपनी ब्रीथ के ऊपर, ब्रीदिंग के फोकस करो। देखो जब भी एक नेचर होती है, जब भी आप थोड़े से परेशान होंगे, चिंता होगी, फिक्र होगी, आपको ध्यान हट जाएगा कि मैं मेरी ब्रीथ हो रही है नहीं हो रही है, या फास्ट हो जाएगी कभी, या ज़्यादा स्लो हो जाएगी। तो जब भी आपको लगे यार मैं बहुत डिस्टर्ब सा हो रहा हूँ, pay attention to your breath, start observing की सांस अंदर जा रहा है, जा रही है, सांस बाहर आ रहा है, आ रही है। ठीक है जी, तो थोड़ी देर के लिए पाँच मिनट के लिए आंख बंद करके अपना ब्रीथ इन ब्रीथ आउट इस पर फोकस कर लो, आपकी सारी तनाव टेंशन दूर हो जाएंगी। तो beware of yourself, beware of your mind पहले, फिर अपना ख्याल रखो, अपने ख्याल में ब्रीथ को वॉच करते रहो। जब भी आपको एंग्जाइटी हो, जब भी चिंता फिक्र हो, मन कहेगा यार एग्जाम में क्या हो रहा है यार, ठीक है जी, यार मुझे तो चीज़ें हाथ से निकल रही हैं, मुझे ऐसे लगता है कोनिक सेक्शन सारा भूल रहा है, मुझे ऐसे लगता है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की रिएक्शन याद नहीं आ रही है, मुझे ऐसे लगता है सारा नॉन मैकेनिक्स का जो पोर्शन इलेवंथ का होता है वो भूल रहा है। ये एक इल्यूजन है। तो फिर वो क्या करो, इन पे ध्यान मत दो, अपनी ब्रीथ पे फोकस कर लो। या फिर किसी बच्चे को ज़्यादा लगता है तो अपनी जो हमारे फार्मूलाज के रजिस्टर होते हैं या हमारे कुछ समरीज की कॉपी होती है उसको उठा के खोल लो, थोड़ा पढ़ लो, फिजिक्स के सारे फार्मूले हैं, केमिस्ट्री के ये कुछ इंटीग्रेशन के रिजल्ट हैं, ऑर्गेनिक की रिएक्शन है, ऐसे देख लो। बेसिकली टाइम को अच्छे से जीना है। ठीक है, जब थोड़ा सा हो जाए, दो घंटे बैठ लिए, तीन घंटे बैठ लिए, फिर अपने जाके कोई एनिमेटेड मूवीज देख लो टीवी के अंदर जो है, कुछ अपना इंस्ट्रूमेंटल म्यूजिक लगा लो, अपना शवासन के अंदर हो जाओ, इस तरह से अनुलोम विलोम कर दो, लेफ्ट राइट नोस्ट्रल को बंद करो, लेफ्ट से थोड़ा थोड़ा सा गहरी सांस लो, हल्का सा इधर बंद करो, फिर इधर से जाने दो, फिर इस साइड से सांस लो, हल्का सा रोको, इधर से जाने दो, अनुलोम विलोम कर लो दो तीन मिनट, फिर आपका माइंड जो है शांत हो जाएगा। तो बेसिकली कुछ चीज़ें कॉन्शियसली करनी पड़ती हैं, क्यों अनकॉन्शियसली इतनी सारी चीज़ें माइंड जो है ना वो सजेशन देता रहता है यार, वो ठीक नहीं होते हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखना है। बेसिकली मेरा कहने का मतलब है कि आपको अब अटेंशन फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के बदले, आपको iit JEE mains के एग्जाम के बदले अपने आप पे फोकस करना है कि मैं क्या हूँ, मैं कैसे है, मैं किस चीज़ से खुश होता हूँ, मैं अच्छे फूड से होता हूँ, अच्छे फूड से होता हूँ। बल्कि कुछ ऐसे फ्रेंड्स, कोई बात नहीं कॉमर्स के हो तो और बेटर है, कोई ऐसे मामा जी या ऐसे कोई चाचा जी इनसे बात करके अच्छा लगता है, ठीक है, उनसे कोई बातचीत कर ली दिन के अंदर जो है। थोड़ा बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड कल्चर थोड़ा बंद रखेंगे, मतलब उनसे बातचीत नहीं करनी है, समझने की कोशिश कर रहे हो, अपने घर में ही थोड़ी सी बातचीत करनी है, कॉमर्स के फ्रेंड्स वगैरह से बात करनी है।
जो थोड़े से मस्तीबाजी कर रहे हैं, थोड़ी उनकी मस्ती इस टाइम ले लेनी है। अभी थोड़े दिन पहले वो पिक्चर वगैरह देख के आए होंगे, उनकी थोड़ी मस्ती ले लेनी है। समझ आ रही है दोस्तों, मैं जो मेन बातें कह रहा हूँ आपको जो है ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको जो है, ठीक है। और कोई खास बात तो है नहीं जो इस टाइम पे कुछ करी जा सकती है, ठीक है जी। बस मैंने बता दिया चीज़ें ख़राब करी जा सकती हैं, ठीक है जी। ये तो हो गई बात बातचीत की अभी एग्ज़ाम से पहले। अब एग्ज़ाम वाले डे दिन हमने दो या तीन दिन या चार दिन जितने भी टाइम मिल रहा है आपको अपने साढ़े छः बजे उठना शुरू कर दिया है, थोड़ी दस पंद्रह मिनट की एक्सरसाइज करनी शुरू कर दी है, अच्छा सा नाश्ता करना शुरू कर दिया है। आइसोलेट कर लो, आइडेंटिफाई कर लो कौन से नाश्ते से आपकी एनर्जी ठीक रहती है, कौन से नाश्ते से आप थकान महसूस करते हो। हैवी पराठे वगैरह नहीं खाने हैं, गर्मी का मौसम हो चुका है, ठीक है ये थोड़ा सा वही नारियल पानी, नींबू की शिकंजी वगैरह यही दो तीन दिन इस्तेमाल करो। एग्ज़ाम वाले दिन भी जो है दूध मत पियो एकदम से, दही के साथ जो है कुछ चिवड़ा डाल लो उसके अंदर, या दही के अंदर कुछ बनाना डाल के कुछ इस तरह के, या आपका एप्पल शेक वगैरह या मैंगो शेक, मैंगो अवेलेबल नहीं होता, ये चीज़ पियो, प्लेन दूध नहीं पीना है। खाली पेट एग्ज़ाम देने नहीं जाना है, इसलिए अभी तीन चार दिन में प्रैक्टिस कर लो क्या नाश्ता खाना है, क्योंकि एनर्जी की चाहिएगी, एनर्जी एकदम से चाहिएगी एग्जाम के अंदर जो है। अभी एग्जाम में कुछ चीज़ें अलाउड नहीं होती हैं, जैसे कि नींबू पानी ले जाना या कोई चॉकलेट ले जाना, फ्रूट ले जाना, तो इसलिए आपको जो है मतलब इनके बिना ही एग्ज़ाम देना पड़ेगा, मतलब ठीक है जी। फिर भी एग्ज़ाम जब सेंटर पे जा रहे हो उस टाइम पे थोड़ी मुंह में मिश्री डाल लो, भर लो मिश्री में, थोड़ी दो तीन इलायची डाल लो, कोई मुंह का आपका स्कैन नहीं कर रहे हैं वो लोग जो है, ठीक है जी। जैसे ही पापा मम्मी से एग्जाम के अंडर में जाओ, मतलब लिया अपना थोड़ा मिश्री, फिर मैं याद दिला रहा हूँ मिश्री और तीन चार इलायची छील के बिना मुंह में डाल लो, हल्का सा उसको क्रश मत करो, मुंह में डाल लो। या जिन बच्चों को नहीं है तो एक दो चॉकलेट मुंह में डाल लो। मिश्री तो ऐसी चीज़ है, कोई अगर मुंह भी खुलवा लेगा, कहना जी माँ सरस्वती का प्रसाद है। इंडिया में प्रसाद के नाम पे बहुत आसानी से लोग एग्री कर जाते हैं, ठीक है। बल्कि प्रसाद के नाम से शायद हो सकता है एग्जाम में भी आपको मिश्री और इलायची ले जाने दें, ठीक है जी। तो एग्जाम वाले दिन जो है आपको सुबह उठे हैं, एक शावर लेना है अच्छे से, लूज कपड़े पहनने हैं, ठीक है जी, पानी की बोतल ले जाना है, चाहे वो बाहर रखवा दें। एग्जाम में सेंटर पे जो टाइम होता है यार सुबह सुबह, ठीक है जी, रोल नंबर वगैरह अपना जो भी है, जो भी उनकी बेसिक रिक्वायरमेंट है, आपकी कार्ड है या घड़ी है, जो भी एनालॉग वाली वॉच, वो सब रात को ही बना के रख लें, ठीक है। एग्जाम सेंटर पे टाइम से पहुंच जाएं, सेंटर को देख लें इधर उधर जाके, ये अपना ऊबर ओला वगैरह इन पे ज़रा विश्वास अच्छा ना करें, मतलब पापा मम्मी को साथ ले जाएं या टाइम से पहले पहुँचें। ट्रैफिक, ये मत सोचो कि संडे है कि ट्रैफिक होगा, मतलब जो है संडे तो है ही नहीं इस बार, किसी का संडे पर संडे किसी का नहीं पड़ रहा एट ट्वेल्थ में, तो सुबह ट्रैफिक हो जाता है, तो उसको टाइम से पहुँचेंगे, ठीक है जी। और एग्ज़ाम में जब आपको एक कंप्यूटर के सामने बैठा देंगे, वो भी एंग्जाइटी ख़त्म हो चुकी है, हमने भी ख़त्म कर दी है सीबीटी के थ्रू, वहाँ भी नहीं रही होगी, ठीक है जी। तो आंख बंद कर लें और बल मन में अपना फिर गहरी सांस लें, या मैं और सिंपल सजेशन दे रहा हूँ कि ब्रीथ इन गया तो आप ऐसे फीलिंग करें कि मन में फील करें कि आप ओम बोल रहे हो, कि ब्रीथ इन जा रहे हैं तो धीरे से ओम ब्रीथ इन हो गया, ठीक है जी। हल्के से आपने सांस को बाहर खींचा तो सांस जैसे बाहर आ रही है, ठीक है, वैसे वैसे मैं बोल रहा हूँ, सांस बाहर जा रही है मेरी और मैं बोल रहा हूँ धीरे धीरे ओम, ये जोर से नहीं बोल रहा है, एग्जामिनर पकड़ लेगा वहाँ पे, इन्विजिलेटर पकड़ लेगा। ये मन में आपको इसका एक तरह से जिसे कहते हैं हिंदी में जाप या जो है, ये इसका एक मतलब इसको मतलब अंदर फील कर लेना है आपके अंदर जो है, ठीक है जी। तो उससे क्या हो जाएगा, मन शांत हो जाएगा और माइंड स्टेबल हो जाएगा, एनर्जी बिल्कुल लेजर बीम बन जाएगी और जैसी चीजें शुरू होंगी आप टूट जाओगे उसके ऊपर, चक दिया फट्टे वाली बात हो जाएगी, ठीक है जी। अब एग्जाम के ड्यूरेशन में कुछ चीज़ें होती होती हैं कि आप क्वेश्चन शुरू करते हो। वैसे मैंने पहले बता रखा है, इस बात को मैं दोबारा नहीं करूंगा कि जनरली आपका अपना सजेशन है कि कौन सा पेपर पहले करते हो, लेकिन फिर भी हम हमेशा कहते हैं केमिस्ट्री पहले कर लो, JEE मेंस के अंदर मैथ्स सेकंड कर लो, फिजिक्स लास्ट में कर लो। मिनिमम टाइम मतलब मैक्सिमम टाइम 45 मिनट केमिस्ट्री के लिए होता है, मैक्सिमम टाइम मैथ्स के लिए 75 मिनट होता है और मैक्सिमम टाइम फिजिक्स के लिए 60 मिनट होता है। ये इन जनरल है। कई बार केमिस्ट्री 30-35 मिनट में भी हो सकता है, टाइम बच जाता है, बोनस मैथ्स अच्छा हो जाता है। फिजिक्स के अंदर मुझे लगता है 60 मिनट सफिशिएंट टाइम होते हैं, मैथ्स में 60 मिनट में नहीं होता है। 75 एक्चुअल में is the time required for for excelling in the maths paper. ये पहले ही बात कर रखी है हमने, पुरानी वाली वीडियो निकाल के देख लेना, वैसे मैंने रिपीट कर दिया है। एग्जाम में क्या होता है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम आती है जब कोई क्वेश्चन करने बैठते हैं, कई बार नहीं होता है वो, ये नेचुरल है। फिर मैं कहूँ चीज़ें नेचुरल है, लेकिन आप क्या करते हो उससे फटते हो, यार मैन क्या हो गया, ओह शिट मैन, यार ये क्या हो गया, पहला क्वेश्चन नहीं हुआ। फिर आप डीप ब्रीथ गए जैसे मैंने करी है, आप अगले में चले जाए, एक बार अच्छे देख लें यार हो रहा है मैं पढ़ सकता हूँ, नहीं हो रहा अगले में चले जाए। Keep on moving, you have to move ahead, there are lots of lots of question, 90 question आने हैं उसके अंदर कि आप बहुत सारे क्वेश्चन कर सकते हो। आपको मालूम है कि बहुत ज़्यादा नंबर ले भी नहीं चाहिए होते हैं। अगर हमारा मतलब जो है 98 परसेंटाइल, 95% अबव परसेंटाइल आ जाता है तो भी हम जो है ना 20-22 हज़ार में रैंक ले जाते हैं ऑन the मतलब बिल्कुल मतलब मैं लास्ट मतलब ऑन द सेफर साइड कह रहा हूँ। और ये ऐसा सोचना नहीं है तो मैंने बताया, मतलब ऐसा नहीं है एक क्वेश्चन नहीं हुआ तो गड़बड़ हो जाएगी, दो नहीं हुए गड़बड़ हो जाएगी। ऐसे ऐसे एग्जाम्पल है कि लोग कहते हैं भैया पहले पांचों क्वेश्चन नहीं हुए, उसके बाद अगले 15 क्वेश्चन एकदम से हो गए। तो प्लीज जरा मतलब है, तो ये सब चीज़ों का ख्याल रखना है, एग्जाम में पैनिक वैनिक नहीं होना है बिल्कुल भी जो है। और जो मैंने बताया कि अगर ये 3-4 दिन पहले, 5 दिन पहले डीप ब्रीदिंग की प्रैक्टिस करते रहोगे, ऑब्जर्व करते रहोगे अपने आप को कि जब मेरी एंग्जाइटी हो जाती है, जब मेरे थॉट्स आते हैं, मैं डीप ब्रीथ करता हूँ तो थॉट्स चले जाते हैं, इधर उधर हट जाते हैं, तो वो नेचुरल हो जाएगा प्रोसेस कि अगर आपको थोड़ी एंग्जाइटी हुई नेचुरली डीप ब्रीथ हो जाती है। आपने देखा है जब बहुत बड़े फास्ट फास्ट बॉलर जब बॉलिंग करने जाते हैं, रनअप पे जाते हैं, उल्टा जाते हैं, फिर एकदम से लौटते हैं तो एक नेचुरल डीप ब्रीथ लेते हैं, वो कोई कॉन्शियस नहीं, नेचुरल डीप ब्रीथिंग हो जाती है क्योंकि फास्ट बॉलिंग को बॉलिंग करनी होती है, तो वो उसकी रियाज करते हैं, प्रैक्टिस करते हैं उसका मतलब बहुत ज़्यादा। समझ आ रही दोस्तों बात जो है। फिर एक लास्ट बात होती है, मुझसे बच्चे बहुत इंटरेस्टिंग बात पूछते हैं, आजकल ये इंटरनेट कल्चर है, यूट्यूब पे बहुत लोग करते हैं कि भाई हाउ टू लगाओ ए तुक्का इन कंपटीशन एग्जाम जो है, ऐसे ऐसे वीडियो मैंने भी देखे हैं, वो भी बहुत बोलते हैं। मुझे नहीं लगता ये उन लोगों के लिए जो मतलब कि मेडिकल का बच्चा है, सोच रहा हूँ इंजीनियर बन जाऊँ तुक्के मार लूंगा मैथ्स के अंदर, आप समझ गए ना मेरी बात जो है, ठीक है। सडनली बच्चा उठा, जोश आया कि आज JEE Main का फॉर्म भर दिया दे दूँ, उनके लिए होता है, ठीक है। लेकिन फिर भी आपने एक्सपीरियंस किया होगा, इतने साल vidyamandir में टेस्ट दिए हैं या कहीं भी आपने टेस्ट दिए हैं, एक्स्ट्रा टेस्ट भी दिए होंगे, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है कि जब आप एक कैलकुलेटेड गेस वर्क करते हो कि एक सेवन्थ क्वेश्चन है, आपको इस क्वेश्चन समझ में आ गया, थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही है, आपने चॉइस पढ़ी, थ्योरेटिकल क्वेश्चन में बहुत ज़्यादा होता है, केमिस्ट्री में काफ़ी होगा मेरे दोस्तों, क्योंकि थ्योरेटिकल पेपर काफ़ी आता है, जो हमारे थ्योरेटिकल चैप्टर होते हैं, लग रहा है यार ये चॉइस ठीक है, फिर लग रहा है बी चॉइस भी ठीक है, तो आप उस टाइम फिर वही डीप ब्रीथ, ठीक है, अब देखो कि यार सी तो हो नहीं सकता, ए भी नहीं हो सकता, बी और डी में से एक हो सकती है चॉइस, ठीक है जी। If you have a confident mind, if you have a confident mind, आपको अपने में बहुत ज्यादा विश्वास है जिसे कहते हैं, तो पता लगा आपका गेस वर्क जिसे तुक्का कहते हैं वो ठीक होगा। और मैं बताता हूँ आपको, अगर आप बहुत अंडर कॉन्फिडेंट टाइप के बच्चे हैं, रिलैक्स नहीं है, बहुत तनाव में जा रहे हैं एग्जाम में, चिंता करके जा रहे हैं, हाय राम मेरा क्या होगा, पता है आपका जो क्वेश्चन आपका ठीक ठाक आता भी होगा, आपने कैलकुलेशन भी ठीक किया होगा, आंसर बी और होगा, सी क्लिक करके आ जाओगे। इतने साल से मैं ऑब्जर्व कर रहा हूँ मतलब करके कि हर बार बच्चे, बहुत सारे बच्चे कहते हैं भैया चार पांच क्वेश्चन ना पहले फिलिंग की होती थी, अब क्लिकिंग में गलत कर देते हैं। मैंने ठीक सोचा था, पता नहीं याद नहीं क्या हो, इसका it's just the matter of confidence, it is ना आपका क्या स्टेट ऑफ कॉन्फिडेंट माइंड। तो क्यों कॉन्फिडेंट नहीं हो यार आप, इतनी आपने सीजनिंग हुई है, इतने दिनों से आप मतलब तैयारी कर रहे हो, मतलब यार जो है ऐसे थोड़ी ना कि आप कॉमर्स के बच्चे उठ के एग्जाम देने आ गए हो या आप साइंस के बच्चे कॉमर्स का सीए का एंट्रेंस देने आ गए हो यार, ऐसे नहीं सोचना। तो I am in favour of a little calculated and bold risk, but ये देखें कि मैं कॉन्फिडेंट पर्सनैलिटी इन जनरल हूं या नहीं हूं। अदरवाइज अगर आप साठ पैंसठ क्वेश्चन कर लेते हो काम बन जाता है। फाइनल बात कि सुबह से जब दिन को अच्छा सा रखेंगे, पॉजिटिविटी रखेंगे, आर्गूमेंट नहीं करेंगे, और ये मम्मी को बता देंगे मैंने जो जो नाश्ते बताए हल्के जो हैं वही आपके लिए उस दिन डी डे बनेंगे, कोई घर में चिकचीबाजी नहीं होगी, कोई आर्गूमेंट नहीं होगा, ठीक है, तो रिलैक्स माइंड रहेगा। गाड़ी में जा रहे होंगे, मम्मी पापा कुछ ना कुछ लेक्चर देंगे, उनकी सुनते रहना, और मतलब हो सके तो चुपचाप कान में रुई लगा देना, उनको दिखाई देनी नहीं चाहिए, ठीक है जी। तो हंसी मजाक की बात कर रहा हूँ, ठीक है, उनको भी ये वीडियो दिखा देना तो आपको कुछ नहीं कहेंगे जो है, ठीक है। तो एग्जाम के अंदर जब भी कभी एंग्जाइटी होगी, मैंने बता दिया आपको डीप ब्रीथिंग का करना है, ठीक है। पता लगा कि भाई मेरे हिसाब से चार से पांच से ज्यादा क्वेश्चन में इस तरह का कैलकुलेटेड गेस वर्क या रिस्क नहीं लेना चाहिए, मैक्सिमम मतलब चार पांच क्वेश्चन। और रिदम बनानी है आपको। रिदम बनाने का मतलब है कि एक क्वेश्चन पे अननेसेसरी टाइम वेस्ट नहीं करना है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर हम सोच के जाते हैं, मन में तो सोच के जाना ही है कि पचहत्तर मिनिमम क्वेश्चन करने हैं। अगर आप पचहत्तर क्वेश्चन की सजेशन कॉन्टिन्यूसली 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 देते जाओगे तो रिदम बननी शुरू हो जाएगी, तो हो सकता है कि आप सेवेंटी क्वेश्चन कर जाओ। अगर एक्यूरेसी आपकी हाई है तो सिक्सटी क्वेश्चन यानी कि टू फोर्टी मार्क्स हो जाते हैं, कम मिस्टेक होगी तो फिर भी टू हंड्रेड प्लस बन जाते हैं। लेकिन अगर मैं आप सोच के जाओगे कि सेवेंटी फाइव क्वेश्चन करने हैं, दूसरा क्वेश्चन गलत नहीं करना है, और क्वेश्चन गलत नहीं होगा, गलत क्यों होगा यार, मैन I know everything, I have taken so many test जो है, और मैंने जो अपने पुराने I have revisited scene of my crime, my own crimes committed by me in the mock test, even in January test, और सब मुझे पता लग गया कि ये एलिमेंट होते हैं। अनकॉन्शियसली वो मिस्टेक हो जाती है उन एलिमेंट के बारे में। I am aware of myself now, तो वो मिस्टेक होंगी नहीं। तो सारा खेल जो है आपकी पॉजिटिविटी का है। मैं लास्ट बात कह रहा हूँ, देखो एक ब्रह्मांड में ये सब लोग कहते हैं, पाउलो कोएल्हो भी कहता है, हमारे वेद भी कहते हैं, उपनिषद भी कहते हैं, एनर्जी ब्रह्मांड की एनर्जी अवेलेबल टू ऑल। ठीक है जी, ये एनर्जी की कोई क्वालिटी नहीं होती है, कोई पॉजिटिव एनर्जी नहीं होती, कोई नेगेटिव एनर्जी नहीं होती है, एनर्जी एनर्जी होती है। ठीक है जी, तो ये हमारे पर होता है कि हम ये स्टेट ऑफ माइंड जैसी रखते हैं, एनर्जी हमारे पर गिर रही है, मेरे सिर पे ज़्यादा गिरती है, गंजा हूँ, आपके सिर पे बाल है, ठीक है जी, तो तेज़ी से एनर्जी हमारे यहाँ गिर रही है, ठीक है जी, और हमारे जो स्टेट ऑफ माइंड होगा, अगर हम बहुत हेल्दी माइंड से हैं, हम चीयरफुल माइंड से हैं, जॉयस माइंड से हैं, पॉजिटिव माइंड से हैं, तो उसका ट्रांसफॉर्मेशन पॉजिटिविटी में हो जाएगा। अगर हम बहुत डरे हुए हैं, चिंता फिक्र कर रहे हैं, हाय राम हमारा क्या होगा, कैसे होगा, ठीक है जी, तो उसकी एनर्जी क्वालिटी उसी टाइप की हो जाएगी, और वो आप सोच के भी नहीं जा रहे थे, एग्जाम में गलती हो जाएगी। गलती कोई जानबूझ के नहीं करता है, अनकॉन्शियस माइंड से हो जाती है। तो ये तीन चार दिन आपको मेरी बातों को फॉलो करना है, एक बार वीडियो को दो बार सुन लेना है इसको मतलब करके, ठीक है जी। और मैं अपनी पूरी टीम के साथ लेके माँ सरस्वती से आराधना करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ, आप सबके मन को बिल्कुल एक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करे माँ, और आपको मतलब जो है एक मतलब बिल्कुल सुबुद्धि दे, और आपको बिल्कुल जो है करेज दे एग्जाम में जाने। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, आपने बड़ी पेशेंस दिखाई ये मेरी बातों को सुनने की जो है, ठीक है जी। फिर मैं थैंक्स करता हूँ, और चिंता ना करें, अभी जर्नी ख़त्म नहीं हुई है। बारह अप्रैल के बाद फिर मैं आपको प्लानिंग दूंगा एडवांस के लिए जो है, और बिट सेट के लिए क्या करना है। इस दौरान बिट सेट की डेट निकली हुई है, लास्ट चलते चलते एक बात कर लूँ, कम से कम एक हफ्ते पहले कोशिश करना बिट सेट के एग्जाम की डेट लेने की, क्योंकि JEE Mains का एग्जाम सत्ताईस मई को हो चुका है। Thank you very much, take care, all the best, good bye, thank you.